नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा आठ के लिए द्वितीय पाठ अर्थात दूसरा पाठ पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है वसुधैव कुटुंबकम। वसुधैव अर्थात वसुधा ही अर्थात धरती ही कुटुंबकम परिवार है, अर्थात पूरी धरती, पूरी पृथ्वी परिवार के समान है। इस पाठ में आप एक कौवे और एक चिड़िया, इन दोनों की एक कहानी पढ़ने जा रहे हो। शुरू करते हैं। एषः काकः अस्ति, यह कौवा है। यहाँ पिक्चर में कौवा बना हुआ है। एषः काकः अस्ति, यह कौवा है। एषा चटका अस्ति, यह चिड़िया है। अब ये कौवा और ये चिड़िया, इन दोनों की कहानी इस लेसन में है। एते द्वे मित्रे स्तः, ये दोनों मित्र हैं। कौवा और चिड़िया दोनों मित्र हैं। एकदा इतस्ततः परिभ्रम्य तौ एकस्मिन् वृक्षे निर्मितम् एकं सुन्दरं गृहम् अपश्यताम्। एकदा एक बार, इतस्ततः इधर उधर, परिभ्रम्य घूमकर, तौ उन दोनों ने, एकस्मिन् वृक्षे एक वृक्ष पर, निर्मितम बना हुआ, एकम सुंदरम गृहम एक सुंदर घर, अपश्यताम देखा। एक बार इधर उधर घूमकर उन दोनों ने एक वृक्ष पर बना हुआ एक सुंदर घर देखा। सुंदरम गृहं दृष्ट्वा तौ अचिंत्यताम, सुंदर घर को दृष्ट्वा देखकर तौ अचिंत्यताम उन दोनों ने सोचा, किमर्थम न आवयोः अपि एतादृशं सुंदरं गृहं भवेत्। किमर्थम न, क्यों न, आवयोः अपि हम दोनों का भी, एतादृशम ऐसा, सुंदरम गृहं सुंदर घर, भवेत् हो। सुंदरम गृहं दृष्ट्वा तौ अचिंत्यताम, सुंदर घर को देखकर उन दोनों ने सोचा, किमर्थम न आवयोः अपि, क्यों न हमारा, हम दोनों का भी, एतादृशं सुंदरम गृहं भवेत्, ऐसा सुंदर घर हो। अतः अधुना आवाम अपि एतादृशं सुंदरं गृहं रचयिष्यावः। अतः इसलिए, अधुना अब, आवाम अपि हम दोनों भी, एतादृशं सुंदरम ऐसा सुंदर, गृहं रचयिष्यावः घर बनाएंगे। इसलिए अब हम दोनों भी ऐसा सुंदर घर बनाएंगे। इति चिंतित्वा स्वनिवासम अगच्छताम, ऐसा सोचकर स्वनिवासम अपने घर की ओर चले गए। काकः वृक्षे मृत्तिकया सुंदरं गृहं निर्मितवान्। काकः कौवे ने, वृक्षे वृक्ष पर यानी पेड़ पर, मृत्तिकया अर्थात मिट्टी से, सुंदरम गृहं सुंदर घर, निर्मितवान बनाया। कौवे ने वृक्ष पर मिट्टी से सुंदर घर बनाया। चटका तृणैः स्वगृहं निर्मितवती। चटका तृणैः चिड़िया ने, तृणैः अर्थात तिनकों से, चिड़िया ने तिनकों से स्वगृहम अपना घर निर्मितवती बनाया। चिड़िया ने तिनकों से अपना गृह अपना घर बनाया।
एकदा भीषणे ग्रीष्मकाले सर्वत्र शुष्कम अभवत्। एक बार भीषणे अर्थात बहुत अधिक, बहुत भयंकर, ग्रीष्मकाले गर्मी के मौसम में सर्वत्र सभी जगह शुष्कम अभवत सूखा पड़ा। एक बार भयंकर गर्मी के समय में सभी जगह सूखा पड़ा। सर्वे दुखिनः आसन, सर्वे सभी दुखिना मीन्स दुखी आसन थे, सभी दुखी थे। चटकायाः गृहमपि नष्टम अभवत्। चटकायाः गृहम चिड़िया का घर अपि भी नष्टम अभवत् नष्ट हो गया। चिड़िया का घर भी नष्ट हो गया। सा खिन्ना आसीत, वह उदास थी। खिन्न अर्थात उदास, दुखी। वह उदास थी। सा चिंत्यति, वह सोचती है, किम करोमि, क्या करूँगी। वह सोचती है क्या करूँगी। परंतु काकस्य गृहं न नष्टम, लेकिन कौवे का घर नष्ट नहीं हुआ। लेकिन कौवे का घर नष्ट नहीं हुआ। तत् तु मृत्तिकायाः आसीत्, तत् वह तु तो मृत्तिकायाः मिट्टी का आसीत था, वह तो मिट्टी का था। चटका चिंतित्वा काकस्य गृहं गच्छति। चिड़िया चिंतित्वा यानी सोचकर काकस्य कौवे के गृहं गच्छति घर जाती है। चिड़िया सोचकर कौवे के घर जाती है। चटका काकम कथयति भ्रातः, चिड़िया कौवे को कहती है, भाई अस्मिन् भीषणे ग्रीष्मकाले मम गृहं नष्टम अभवत्। अस्मिन् भीषणे इस भयंकर ग्रीष्मकाले गर्मी के मौसम में मम गृहं मेरा घर नष्टम अभवत् नष्ट हो गया है। इस भयंकर गर्मी के मौसम में मेरा घर नष्ट हो गया है। सर्वत्र उष्णः अस्ति, सभी जगह गर्मी है। उष्ण अर्थात गर्मी, सब जगह गर्मी है। मह्यम स्वगृहे शरणं यच्छ, मह्यम मुझे स्वगृहे अपने घर में शरणम शरण यच्छ दो, मुझे अपने घर में शरण दो। काकः अभिमानी आसीत्, कौवा अभिमानी अर्थात घमंडी आसीत था, कौवा घमंडी था। सः अकथयत, वह कहता है, गच्छ गच्छ जाओ जाओ, अत्र स्थानं न अस्ति, यहाँ स्थान नहीं है, यहाँ यहाँ जगह नहीं है। कुत्रचित अन्यत्र गच्छ, कुत्रचित अन्यत्र मीन्स कहीं और या किसी और जगह पर, गच्छ जाओ, तो कुत्रचित अन्यत्र गच्छ कहीं और जाओ। तव गृहं नष्टम, तुम्हारा घर नष्ट हो गया है। अहम किम करवाणी, मैं क्या करूं। तत् श्रुत्वा खिन्ना चटका गच्छति, यह सुनकर खिन्ना अर्थात दुखी चटका गच्छति चिड़िया चली जाती है। यह सुनकर दुखी चिड़िया चली जाती है।
गच्छति काले ग्रीष्मकालः समाप्तः। गच्छति काले मीन्स समय बीतने पर। समय बीतने पर ग्रीष्मकालः गर्मी का मौसम समाप्तः समाप्त हो जाता है। गच्छति काले ग्रीष्मकालः समाप्तः, समय बीतने पर गर्मी का मौसम समाप्त हो जाता है। वर्षा ऋतुः च आगच्छत् और वर्षा की ऋतु आती है। सर्वत्र हरितिमा आसीत्। सर्वत्र सब और या सब जगह हरितिमा का अर्थ है हरियाली थी। सब जगह हरियाली थी। चटका नवीनम गृहम अरचत। चिड़िया ने नवीनम अर्थात नए, चिड़िया ने नए घर का निर्माण किया या नए घर की रचना की। तदेव सहसा अतिवृष्टिः अभवत्। तदेव तब सहसा अचानक अतिवृष्टि अर्थात बहुत ज़्यादा बारिश होना, जब बारिश बारिश बहुत अधिक मात्रा में होती है, तभी अचानक अतिवृष्टि हुई, यानी बहुत अधिक मात्रा में बारिश हुई। काकस्य गृहं नष्टम अभवत्, कौवे का घर नष्ट हो गया। खिन्नः काकः शरणार्थं चटकायाः समीपम् अगच्छत्। खिन्न, खिन्नः काकः दुखी कौवा शरणार्थम शरण के लिए चटकायाः समीपम चिड़िया के पास अगच्छत गया। दुखी कौवा शरण के लिए चिड़िया के पास गया। चटका तस्य सहर्षं स्वागतं करोति। चिड़िया तस्य उसका सहर्षम यानी हर्ष के साथ यानी खुशी के साथ स्वागतम करोति स्वागत करती है। चिड़िया उसका खुशी के साथ स्वागत करती है। सर्वं च अवगम्य कथयति भ्रातः। सर्वं च और सर्वं सब कुछ अवगम्य जानकर कथयति कहती है भाई। और सब कुछ जानकर कहती है भाई, चिंतां मा कुरु, चिंता मत करो, माँ का अर्थ है मत, चिंता मत करो। अहम सर्वम अवगच्छामि, मैं सर्वम इन सब कुछ अवगच्छामि जानती हूँ, मैं सब कुछ जानती हूँ। अहम तव प्रतीक्षायाम आसम, मैं तो तुम्हारी प्रतीक्षायाम प्रतीक्षा में आसम थी, मैं तुम्हारी प्रतीक्षा में थी। अंतः आगच्छतु, अंतः का मीन्स होता है अंदर, अंतः आगच्छतु अंदर आ जाओ। काकः लज्जितः भवति, कौवा लज्जित होता है अर्थात वो शर्मिंदा होता है, उसको उसे अपने ऊपर शर्म आती है। चटकः पुनः कथयति भ्रातः, चिड़िया फिर से कहती है भाई, चिंतां त्यजतु, चिंता छोड़ दो, त्यजतु अर्थात छोड़ दो, चिंता छोड़ दो। आनंदेन भोजनम करोतु, आनंद से भोजन करो। वर्षा पर्यन्तम आवाम मिलित्वा अत्र स्थास्यावः। वर्षा पर्यन्तम अर्थात वर्षा के पश्चात, पर्यन्तम यानी वर्षा के बाद, वर्षा पर्यन्तम वर्षा के बाद, आवाम मिलित्वा, आवाम अर्थात हम दोनों, मिलित्वा मिलकर, अत्र यहाँ, स्थास्यावः रहेंगे। वर्षा के बाद हम दोनों मिलकर यहाँ रहेंगे। स्वागतम तव, तुम्हारा स्वागत है। भोजनम करोतु, भोजन करो।
लज्जितः काकः भोजनं करोति। लज्जित हुआ कौवा भोजन करता है। सः चिन्तयति, वह सोचता है, अहम तु स्वार्थी अस्मि, परम एषा उदार हृदया अस्ति। अहम तु, मैं तो स्वार्थी हूँ, स्वार्थी अर्थात जो सिर्फ अपने विषय में सोचता है। परम लेकिन एषा यह उदार हृदय अस्ति, उदार हृदय है, उदार हृदय अर्थात जो कि बड़े दिल वाली है। मैं तो स्वार्थी हूँ लेकिन यह बड़े दिल वाली है। वर्षाकालात् अनन्तरं काकः पुनः नवीन गृहस्य निर्माणं करोति। वर्षाकालात् वर्षा के मौसम के बाद, वर्षा के मौसम अनंतरम के बाद, काकः कौवा पुनः फिर से नवीन गृहस्य नए घर का निर्माणं करोति, निर्माण करता है। तो वर्षा के मौसम के बाद कौवा फिर से नए घर का निर्माण करता है। चटका अपि साहाय्यं करोति। चिड़िया भी सहाय्यम अर्थात सहायता करोति करती है, चिड़िया भी सहायता करती है। उभौ मिलित्वा सुखेन वसतः, उभौ यानी वे दोनों, मिलित्वा मिलकर, सुखेन सुख से वसतः रहते हैं, वे दोनों मिलकर सुख से रहते हैं। सत्यम एव कथितम, सत्य ही कहा गया है। उदार चरितानाम तु वसुधैव कुटुम्बकम, उदार चरित वालों के लिए अर्थात बड़े दिल वालों के लिए तू तो वसुधैव कुटुम्बकम पूरी धरती ही परिवार के समान है। सत्य ही कहा गया है, उदार चरिता नाम तु वसुधैव कुटुम्बकम, बड़े दिल वालों के लिए तो पूरी पृथ्वी ही परिवार के समान है। तो बच्चों, यहाँ पर आपका पाठ दो का हिंदी अनुवाद खत्म होता है। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए नमस्कार।